सभी को नमस्कार। आज हम विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के अंतर्गत फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम अथवा बाएं हाथ के नियम को जानेंगे। तो फ्लेमिंग के वाम हस्त के नियम के अनुसार अपनी तर्जनी, मध्यमा एवं अंगूठे को इस प्रकार से फैलाइए कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। इस प्रकार से लंबवत का अर्थ होता है दूर दूर। तो अपनी तर्जनी, मध्यमा और अंगूठे को इस प्रकार से फैलाइए कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। इस प्रकार से हम देख सकते हैं। तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती है, तो मध्यमा प्रवाहित धारा की दिशा को, तो अंगूठा लगने वाले बल की दिशा को व्यक्त करता है। यह फ्लेमिंग के वाम हस्त या बाएं हाथ का नियम है। इसका अर्थ यह हुआ कि अपने बाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा एवं अंगूठे को इस प्रकार से फैलाइए कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती है, तो अंगूठा लगने वाले बल की दिशा को, तो मध्यमा प्रवाहित धारा की दिशा को व्यक्त करती है। इस प्रकार से देख सकते हैं, तर्जनी, मध्यमा एवं अंगूठा तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत है, तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, अंगूठा बल की दिशा को एवं मध्यमा प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा को व्यक्त करता है। इसको हम इस प्रकार से भी देख सकते हैं। हाथ हमने ऊपर रखा था उस स्थिति में इस प्रकार से, अब हाथ को हमने सीधा कर दिया, तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, अंगूठा बल की दिशा को, तो मध्यमा विद्युत धारा की दिशा को या प्रवाहित धारा की दिशा को व्यक्त करता है। यही फ्लेमिंग के बाएं हाथ का या वाम हस्त नियम है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम अनुसार विद्युत मोटर, मिक्सर, विद्युत पंखे इत्यादि उपकरण कार्य करते हैं। अगला बिंदु है हमारा फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त का नियम या फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। क्या आप जानते हैं डीसी जनित्र से किस प्रकार से विद्युत धारा उत्पन्न होती है? डीसी जनित्र में किस सिद्धांत के आधार पर विद्युत धारा उत्पन्न होती है? नहीं। तो आइए जानते हैं हम डीसी जनित्र से उत्पन्न होने वाली विद्युत धारा का सिद्धांत अर्थात फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। डीसी जनित्र से उत्पन्न विद्युत धारा फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम अनुसार उत्पन्न होती है। किस प्रकार से, आइए देखते हैं हम फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम या फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम।
तो फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम अनुसार अपनी तर्जनी, मध्यमा एवं अंगूठा तीनों इस प्रकार से फैलाइए कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। ये इस प्रकार से तर्जनी, मध्यमा एवं अंगूठा इस प्रकार से फैलाइए कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, मध्यमा प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को, तो अंगूठा बल या गति की दिशा को व्यक्त करता है। इस प्रकार से डीसी जनित्र में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है। तो अपनी तर्जनी, मध्यमा एवं अंगूठा इस प्रकार से फैलाइए कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, तो अंगूठा लगने वाले बल या गति की दिशा को, तो मध्यमा प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को व्यक्त करती है। यही है फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम या दाहिने हाथ का नियम, और इसी सिद्धांत पर डीसी जनित्र कार्य करता है। तो अगले बिंदु में हम डीसी जनित्र से किस प्रकार विद्युत धारा उत्पन्न होती है की कार्यविधि के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।